हेलो फ्रेंड्स गुड़ मॉर्निंग मैं देविका देविका ब्लग चैनल में आप सब भी का स्वाज़त है और अभी यह मॉर्निंग का टाइम है और मैंने आज मॉर्निंग से व्लोग स्टार्ट कर दिया है अभी हमारा ब्रेकफस्ट हो गया है आज हमने ब्रेकफस्ट किया डाल रोटी और फिर चाई तो हमारा ब्रेकफस्ट हो गया है अभी और हस्बन भी घर में है व तो वह बस अभी जाने ही वाले है तो अभी बस आधी भी मेरे साथ ही है आधी यहाँ पर बेट पे बस सोया हुआ है खेल रहा था वह बस दर्सी बज़े है और इस टाइम से मैंने अपना ब्लॉग आज शुरू कर दिया तो अभी चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूं मेरा अगर यह देखिए घर की हालत लेक्तम से खराब है अभी मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया घर में तो अभी बस कर लोंगी धीरे धीरे अपना सब काम यह देखिए बाहर कितना धूप है बहुत धूप निकल आया है बस सूबह होते ही धूप निकल जाता है तो इधर भी मैंन मैंने बस घर को बस साफ सफाई कर लिया है मैंने घर का जो टेवल जो भी है सब कुछ मैंने साफ कर लिया है लेकिन अभी तक मैंने घर में जारू नहीं लगाया तो अभी मैं बस घर में जारू लगा लूँगी और उसके बाद बाकी सारा काम कर लूँगी आज मैं दोपहर करूंगी लंच में डाल और कच्छे केले का बहता करूंगी और मुझे अब पता नहीं पूER देखे हो उसके बाद coś अब आधा इसके बाद पूर में करूंगी फिर नहीं भी कर सकती उसका कोई कर रिहすक नहीं है यही है मेरे दोपहर का लंच तो फिर चलिए अभी बाकी सारे काम कर लेती हूं जो भी अभी बच्चा हुआ है तो किचन मुझे अभी भी साफ करना है मैंने किचन सेफ नहीं पिया लेकिन यह वाला रूम इने साफ कर लिया बस झारू लगा ना बाकि है तो अभी मैं किचन साफ कर लूंगी और पिसके बाद मैं जारू लगा तो फिर देखते रहें व्लोग बाद में आप तक उससे फिर मिलती हो अभी मैं घर में पोचा लगा रही हूँ लेकिन पोचा लगाने से पहले मैंने कुछ कपड़े भी धो लिये थे मैंने सुबा ही कुछ कपड़े भीगो कर रखे थे तो वो मैंने धो लिया और उसके बाद अभी मैं आ गई हूँ घर में पोचा लगाने और घर में पोचा लगाने के बाद मैं नहा लूँगी और उससे पहले मैं आदी को भी नहला लूँगी और इसके बाद ये देखिए अभी मैं बस नहा धोकर आ गई हूँ और आने के बाद ये देखिए मैं बस cream powder जो भी लगाना है तो वो मैं लगा ले रही हूँ अभी तो बहुत गर्मी है तो इसलिए थोड़ा मैंने powder भी लगाया आज तो ये देखिए मैं बस ready हो गई हूँ और इस ताइब मैं आदी और हजबन से बाते कर रही थी तो बाते करते करते बस मैंने अपने बालों में कोम किया और free cream sim लगा लिया और ये देखिए आज मैं केले का भरता करूंगी तो यहां पर मैंने तीन केला ले लिया है और ये देखिए मैंने दोनों साइच से केले को कट कर लिया है अब मैं इससे बस अच्छी तरह से धोलूंगी और फिर इससे बॉइल होने के दिए चड़ा दूंगी ये देखिए डाल मैंने बॉइल होने के लिए चरहा दिया था और अभी वो बॉइल भी हो गया है बस मैं उसे तरका लगा दूंगी और यहां पर मैंने केले बॉइल होने के लिए रखा था तो वो भी अच्छी तरह से बॉइल हो गया है और चाकू भी बहुत अच्छी तरह से अंदर जा रहे है तो ये देखिए मैंने केले को पानी से निकाल लिया और इसे मैंने थोड़ा टाइम थंड़ा होने के लिए रख दिया था बाहर और जब केले एकदम से थंड़ा हो जाएगा उसके बाद मैं इसके छिलके उतार लूँगी ये देखिए मैंने पहले चाकु से कट कर लिया है इसके छिलके को फिर मैं बहुत ही आसानी से इसके छिलके को उतार लूँगी और ये देखिए आप लोग भी ऐसे ट्राइ किजिए गया छिलके उतारने में आसानी होती है और ये देखिए मैंने केले का छिलका अची तरह से उतार लिया है अभी और उसके बाद ये देखिए मैं पहले चिली और नमक को पहले अची तरह से मिला लूँगी और उसके बाद मैं प्याज को भी मिला लूँगी मैं यहाँ पर थोड़े बड़े साच का एक प्यास लिया था और अब मैं केले को भी इसके साथ मिक्स कर लूँगी और अच्छी तरह से मिला लूँगी और उसके बाद मैं इसमें एट कर दूँगी कच्छे सरसो का तेल तो यह दिखे मैंने इसको अच्छी तरह से मिला ले र कि अवैज़ तेल सर्शु का तेल तो यह दिखिया मेरे एक्तम से रीडी हो गए है कच्छी के लिगा भरता तो ऐसे आप लोग हो भी ट्राइ परछा यह जिकाना में बहुत अच्छा लगते हैं और यह दिखिये कर दिक का बरता मैंने रेडी करके रखा और फिर मैंने ताल भ आज का रेसिपी आप लोग को कैसे लगा मुझे जरूर बतायेगा कमेंट करके तो आज का मेरी वीडियो बस यही तक था अगर आप लोग शुक्स लगे तो लाइक किजिएगा कमेंट किजिएगा और मेरी जेनल को सब्सक्रेब करना मत बूलिएगा फिर मिलते हूँ एक अच वाई भाई